ओम श्री गनी शाय नमदूस्तू एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 11 अक्टूबर मंगलवार की राशी फल के बारे में की हाद दिन मकर राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान नैना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिभी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो घर परिवार में आज कोई सुब कारे संपन होनी की संभावना बन रही है परिवार में आज उत्सव का माहौल हो सकता है शंतान पक्ष को लेकर आज आपके चिंताएं दूर हो सकती है तथा आपको किसी प्रिकार का कोई सेहोगी प्राप्त होनी की आज संभवना अच्छी बन सकती है ऐसे में सोची समझी रणनीदी के तहद कारे करें जिससे घर में आपका कद बढ़ सके दोस्तों साति सात आज आपका कोई सपना साकार होने वाला है इसलिए अपने कारे पर पूरी तरह से आज ध्यान केंदरित रखें कहीं पुंजी निवेस करना फायदेबंद साबित हो सकता है विद्यार्तियों को प्रतियोगिता संबंदित परिक्षा में उचित परिणाम आज हासिल होंगे दोस्तो आज आपके सबी काम आसानी से संपन होने से मन में प्रसनता और ताजिगी बनी रहेगी अचानक से कोई आर्थिक समस्या हल होने से अपने आपको तनाव मुक्त आज आप महसूस करेंगे इस समय ग्रह इस्तिती आपके व्यक्तित्व को प्रभाव साली बना रही है घर तता समाज में आपको अपनी योगता द्वारा मान सम्मान प्राप्त होगा धर्मिक वे आध्यात्मिक छेत्र में आपका आज विसेस रुजहन रहेगा इनकी वज़े से आपकी सोच अधिक शकारात्मक और संतुलित रहेगी दोस्तो साथिसाथ दूसरों की सलाह की अपेक्षा अपनी योगता और छमता पर अधिक विस्वास करें दोस्तो आज का दिन आपके सपने और महत्व कांचाओं को पूरा करने का है पूरे मनयोग से अपने कार्यों के पृति आज आप समर्पित रहें साथिसाथ प्रोपर्टी से संबंदित रुके हुए आज कार्ये आपके पूरे होंगे इसलिए अपना ध्यान इन पर केंद्रित रखें पैसे संबंदित निवेश के लिए भी आज का दिन बहुती उत्तम है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो अनावशक किसी तरह का आज विवाद उत्पन होने की संभावना बन रही है दोस्तो कभी कभी आलस की वज़े से आपके कारों में रुकावट आ सकती है ध्यान रखें कि थोड़ी सी लापरभाई आपको अपने लक्षे से भटका देगी किसी प्रकार के दुविदा के इस्तिती में किसी अनुभवी व्यक्ति की सला आपके लिए फायदे बंद रहेंगी दोस्तो साथ साथ आपको एक बात का विशे सुरूप से यह भी धियान रखना है कि कई बार कठोर वानी से अकसर कुछ लोगों में नाराजगी उत्पन हो जाती है इसलिए अपनी बोलचार का लहजा नरम रखें काम की अधिक्ता का भी प्रबाब आपकी सेहत पर पड़ सकता है इसलिए लगातार आराम भी लेते रहें दोस्तो ईगो और अति आत्म विश्वास की भावना आपकी मुख्य कमजोरी है इन पर आप काबू बना कर रखें क्योंकि इस वज़े से कुछ लोगों के साथ संबंद आज आपके खराब हो सकते हैं फौन और मित्रों के साथ अपना समय व्यर्थ ना करें साथिसाथ किसी बाहरी व्यक्ती के हस्त सेप की वज़े से कुछ तनाव उत्पन हो सकता है और घर के बड़े बुजरुगों का अपमान होने की भी आशंका है साथिसाथ आज खर्चों की भी अधिक्ता के कारण बज़ट भी गड़बडा सकता है थोड़ा सावधान रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली हैं दोस्तों पती पतनी के आपस में मधूर संबंद रहेंगे वेस्तता के बावजूद परिवार के लिए समय निकानना घर के बातावरन को और भी खुसनुमा बनाएगा परिवार के साथ मनोरंजन वेस्ट सौपिंग में आज समय व्यतीत होगा इससे घर में खुसी का माहौल और अधिक रहेगा साथ साथ एविवाईतों के लिए भी आज कोई अच्छा रिस्टा आ सकता है जिससे उनका मन बहुती प्रसंद रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वेवेस्टाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों पिछले कुछ दिनों से जिन बिजनिस पार्टियों से अच्छी बात चीत चली आ रही है आज उनके बहतर परिणाम सामने आने वाले हैं महत्मपोर्ण उपलब्दियां आज आपको प्राप्ट होंगी नोकरी पेशा वेक्तियों का कोई टार्गेट पूरा होने से आज सुकून रहेगा वेवेशायक इस्थल पर आज आपका रुत्वा बना हुआ रहेगा कर्मचारियों का अपने कारेक के प्रती पूरी तरह से समणपन भाव रहेगा जिसके वज़े से काम समय पर आज आपको पूरे प्रतीत होते हुए नजर आएंगे साथ साथ प्रापर्टी के वेवसाय से जुड़े लोगों की आज कोई बड़ी डील होने की संभाव ना है साथ ही पबलिक डीलिंग में आज आपको मुनाफा होगा नोकरी पेशा वाले व्यक्तियों को कोई ओफिस्यल यात्रा आज करनी पड़ सकती है मीडिया तथा मार्केटिंग संबंदित वेवसाय से जुड़े लोग आज बहतरे इन उपलब्दियां प्राप्त कर सकते हैं इसलिए अपने संपर्क सूत्रों के साथ जादा से जादा समय व्यतित करें दोस्तो आज आज आपको कारेचित्र में मेहनत के अनुरूप उचित परिणाम हासिल होंगे जिसकी बज़े से आपका मन भहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको किसी समय ठकान और कमजोरी महसूस हो सकती है इसके लिए आप अपने खानपान पर विसेश रूप से ध्यान दें साथ साथ आज आप आरवेदिक चीजों का अधिक से अधिक सेवन करें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो साथ साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपय क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निरवत्र होने के बाद एक जोड़ी नई चपल भगवान भोलेनात का इसमरन करते हुए किसी जरुत मंद को दान करें जो भी आपके जीवन में परिशने चल लगी हैं समस्त परिशने उकांत करेंगे और आपको ऐसा करने से जल्द ही विशेस लाभ प्राप्त होगा दोस्तो भगवान भोलेनात का सिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै भोलेनात अवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद